हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ तिल वाली आलू की रेसिपी। आप इसे स्नैक्स की तरह भी खा सकते हैं, सब्जी की तरह भी खा सकते हैं। बहुत आसान रेसिपी है, बहुत जल्दी ये बनके तैयार हो जाता है, बनाना बहुत आसान है। तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ एक बार आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगा। तो चलिए हम बनाते हैं तिल वाली आलू। सबसे पहले हम यहाँ पे थोड़े से आलू को बॉयल करके ले लिए हैं। अब हम इसे कट कर लिए हैं। आप चाहे तो इसे हाथ से भी तोड़ सकते हैं, हम इसे चाकू से कट कर लिए हैं। अब गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे, पैन में डालेंगे तेल। कोई भी तेल ले सकते हैं आप, हम यहाँ पे सरसों तेल ले रहे हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भर के जीरा, थोड़ा सा ज़्यादा हम यहाँ पे जीरा ले रहे हैं, तो जीरा हम डाल लेंगे और थोड़ी देर इसे भूनना है हमें। तो यहाँ पे हम जीरा को थोड़ी देर भून लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे हींग, दो ढाई चुटकी के करीब हम इसमें हींग ऐड कर लेंगे। इसे भी थोड़ी देर भून लेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे तिल। हम यहाँ पे ढाई चम्मच तिल ले रहे हैं, थोड़ा सा ज़्यादा तिल ले रहे हैं। तिल वाली आलू बना रहे हैं ना, तो तिल थोड़ा ज़्यादा ही लेंगे। तिल डाल के इसे हम थोड़ी देर भूनेंगे। गैस का फ्लेम आप यहाँ पे स्लो टू मीडियम रखिएगा। तो यहाँ पे हम इसे थोड़ी देर भून लिए हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे मसाले। गैस को यहाँ पे बिल्कुल सिम कर दीजिए। थोड़ा सा वन फोर्थ चम्मच के करीब हम इसमें हल्दी पाउडर डाले हैं, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच से कम चिल्ली फ्लेक्स और आधा चम्मच जीरा पाउडर और थोड़ा सा यहाँ पे हम मिर्ची पाउडर भी डाल रहे हैं। आप चाहे तो सिर्फ मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं, चिल्ली फ्लेक्स स्किप कर सकते हैं। तीखा आप अपने पसंद से ले लीजिए। इसे थोड़ी देर हम भून लेंगे। इन मसालों को स्लो फ्लेम पे थोड़ी देर भूनने के बाद इसमें हम डाल देंगे आलू। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसे अच्छे से भूनेंगे। पहले इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे क्रिस्पी होने तक हम फ्राई करेंगे। और यहाँ पे हम इसमें ऐड कर लेंगे नमक, तो टेस्ट के अनुसार आप नमक मिला लीजिए। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आलू हम उबला हुआ लिए हैं तो इसे पकाने की ज़रूरत है नहीं, बस इसे हमें क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। पूरे आलू के ऊपर एक ब्राउन सा लेयर आ जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम आप स्लो टू मीडियम रखिएगा और चाहे तो आप इसे ढक भी सकते हैं। हम इसे ढके नहीं हैं, खुले में हम इसे भून लेंगे। बीच बीच में इसे हम चलाते रहेंगे, इसके साइड को चेंज करते रहेंगे। और यहाँ पे तिल वाली आलू हमारा पूरी तरह से तैयार है। हम इसे अच्छे से फ्राई कर लिए हैं, बहुत अच्छे से ये क्रिस्पी हो चुका है। हम आपको जूम करके दिखाते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरे आलू के ऊपर एक ब्राउन सा लेयर आ गया है और अब हम गैस को यहाँ पे बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे ढेर सारा कटा हुआ धनिया का पत्ता। आप चाहे तो यहाँ पे चाट मसाला मिला सकते हैं, अगर आप स्नैक्स की तरह खाना चाहते हैं तो गरम मसाला मिला सकते हैं। हम यहाँ पे गरम मसाला नहीं डाले हैं, ढेर सारा कटे हुए धनिया का पत्ता डाले हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तिल वाली आलू पूरी तरह से बनके तैयार है, हम इसे सर्व कर लेंगे। आप चाहे तो इसे स्नैक्स की तरह भी किसी सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर सब्जी की तरह भी खा सकते हैं। पूरी रोटी पराठे किसी के साथ भी आप खा सकते हैं, ये सबके साथ बहुत टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे हम इसे सर्व कर लेंगे। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चों को भी ये बहुत पसंद आता है और बहुत जल्दी बन भी जाता है। अगर आलू को बॉयल करके लेंगे ना तो ये बहुत जल्दी बन जाता है, बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये recipe. अगर मेरा recipe आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें ज़रूर बताइएगा, हम उसे सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी recipe के साथ।